तो Photoshop में आप उर्दू लिखना चाहते हैं, बहुत ही सिंपल तरीका है। सिर्फ Photoshop में नहीं, आप गूगल में भी उर्दू लिख सकते हैं, आप पेंट में भी उर्दू लिख सकते हैं, किसी भी सॉफ्टवेयर में आप उर्दू लिख सकते हैं, और वो भी विदाउट एनी सॉफ्टवेयर। यानी एक छोटा सा एक्सटेंशन आपने इंस्टॉल करना है और जिस तरह से हम इंग्लिश टाइप कर सकते हैं उसी तरह से आप उर्दू भी टाइप करेंगे। इस वीडियो के चार पार्ट्स होने वाले हैं। सबसे पहले मैं, मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा एक्सटेंशन आप इंस्टॉल करेंगे तो आप उर्दू लिख सकेंगे Photoshop में। लेकिन Photoshop में पहली दफ़ा जब आप एक्सटेंशन इंस्टॉल करेंगे तो उर्दू जब आप लिखेंगे, फॉर एग्जांपल मैं अगर लिखूंगा कि कासिम अली शाह, तो वो लिखा जाएगा कि काफ सीन मीम, वो जुड़ के नहीं लिखा जाएगा, अलग अलग लिखा जाएगा। तो उसको आप किस तरह से ठीक कर सकते हैं, एक पार्ट ये हो गया। पहला पार्ट हो गया कि आप एक्सटेंशन किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं, कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और इंस्टॉल किस तरह से कर सकते हैं। प्लस जो thumbnail आपने देखा इस वीडियो में, या कासिम अली शाह साहब के आप thumbnail देखे या हमाद साफी के आप thumbnail देखे, तो इस तरह के thumbnail बनाना बहुत ही आसान है। इस वीडियो में मैं आपको एक एक्स्ट्रा चीज़ ये भी सिखाने वाला हूँ। लास्ट में मैं आपको ये सिखाऊंगा कि जो keyboard है उर्दू का, यानी अगर आप अलिफ लिखना चाहते हैं तो क्या वो ए से लिखा जाएगा या बी से लिखा जाएगा, प्लस अलिफ मद आ किससे लिखा जाएगा। तो ये बहुत ही सिंपल तरीका है, आप एक मिनट में सीख जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गूगल में मैं टाइप करूंगा पाक उर्दू इंस्टॉलर। ये देखिए पाक उर्दू इंस्टॉलर आप सर्च करेंगे, यहाँ पर सबसे पहला जो वेबसाइट आपके सामने आएगा ये देखिए M Bilal M dot com, download Pak Urdu installer. अगर ये आपके सामने नहीं आया तो आप यहाँ पर इजीली टाइप कर सकते हैं कि एम बिलाल एम, सॉरी एम को मैंने स्पेस दे दिया, लेकिन खैर फिर आपके सामने इस तरह का एक पेज आ जाएगा। इसको आप ओपन करेंगे, मैं इसको न्यू टैब में ओपन कर देता हूँ, आप डायरेक्ट भी ओपन कर सकते हैं। इंटरनेट मेरा बहुत ज़्यादा स्लो चल रहा है तो आप थोड़ा सा वेट करें। यहाँ पर मैं नीचे आ जाऊँगा और पाक उर्दू इंस्टॉलर, भाई क्या सीन चल रहा है। अच्छा ये देखिए यहाँ पर ओपन हो गया है, लेकिन फिर भी बहुत ही ज़्यादा स्लो ओपन हो रहा है। तो ये देखिए, अच्छा यहाँ पर ये है टाइप वगैरह वगैरह बाकी चीज़ें हैं। यहाँ पर लिखा है डाउनलोड पाक उर्दू इंस्टॉलर, तो मैं इस पर क्लिक कर दूंगा, एड्स आ जाएगा। एड्स अगर आ गए तो आपने इस तरह से स्किप करने हैं। और यहाँ पर आपने अगर जिप फाइल डाउनलोड करना है या डायरेक्ट आपने जिस भी फाइल में आपने डाउनलोड करना है, तो मैं यहाँ पर जेड फाइल सॉरी मैं यहाँ पर जिप फाइल डाउनलोड कर रहा हूँ या ये वाला, तो मैं ये वाला डाउनलोड कर देता हूँ। ये देखिए डाउनलोड जस्ट 11 MB file है ये, बहुत ही सिंपल। अब मैं यहाँ इसको कट कर देता हूँ। ये देखिए नीचे स्टार्ट हो गया है।
मेरे पास जो ऑलरेडी इंस्टॉल है वो मैं अनइंस्टॉल कर देता हूँ ताकि आपको पता लग जाए। मैं इंस्टॉल भी कर देता हूँ। ये देखिए ऑलरेडी मेरे पास इंस्टॉल हुआ पड़ा है, लेकिन मैं इसको अनइंस्टॉल कर देता हूँ ताकि फिर आप ये ना कहें कि भाई इसको इंस्टॉल किस तरह से किया जाता है और इसमें उर्दू किस तरह से लिखी जाती है। अब Photoshop जब मैं ओपन करूँगा ना तो आपको एक अजीब सा माहौल नज़र आएगा, भाई उर्दू ऐसे लिखा जाएगा कि अलीफ बा, यानी वो उसको जोड़ेगा नहीं, अलीफ बा लिखा जाएगा उसको। यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है तो मैं डाउनलोड में चला जाता हूँ या मैं डायरेक्ट शो इन फोल्डर कर देता हूँ। ये देखिए ये डाउनलोड हो चुका है, लेकिन अब हम वेट करेंगे कि ये अनइंस्टॉल हो जाए। Yes I want to restart my computer, यार कंप्यूटर रिस्टार्ट करने की ज़रूरत नहीं है, फिनिश। अच्छा ये अनइंस्टॉल हो गया है अभी तो, हाँ अनइंस्टॉल, अरे भाई नहीं हुआ। अच्छा इसको और, जो है हमें रिस्टार्ट करने की ज़रूरत होगी, लेकिन मैं रिस्टार्ट नहीं करूँगा, मैं दोबारा से यहाँ पर इसको इंस्टॉल कर देता हूँ। जस्ट आपको तरीका समझाना है। मैंने नेक्स्ट पर मैं क्लिक कर दूंगा, इंस्टॉल पर मैं क्लिक कर दूंगा और आपने फिर अपना पीसी रिस्टार्ट कर देना है। तो अब मैं अपना पीसी रिस्टार्ट करूंगा क्योंकि जो मैंने अनइंस्टॉल किया है और अब मैंने इंस्टॉल किया है दोबारा, तो मुझे इसको रिस्टार्ट करना होगा। तो मैं रिस्टार्ट कर देता हूँ। जब रिस्टार्ट कर दूंगा ना तो यहाँ पर आपको नज़र आएगा ई एन और ई एन या यू आर आपको नज़र आएगा। तो मैं रिस्टार्ट कर देता हूँ, फिर मैं रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर देता हूँ, तो आपको मैं आगे का तरीका सिखा देता हूँ। अच्छा जी, तो रिस्टार्ट होने के बाद ये देखिए यहाँ पर जो मैंने आपको कहा था कि ई एन नज़र आएगा, ये देखिए ई एन पर अगर मैं क्लिक करूँगा तो ऊपर देखिए Urdu Islamic Republic of Pakistan आपको नज़र आ रहा है, नीचे आपको नज़र आ रहा है इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट। अब मैं Photoshop ओपन करता हूँ तो एक और प्रॉब्लम भी इसमें आता है, मैं वो आपको दिखा देता हूँ। मैं Photoshop ओपन कर देता हूँ तो यहाँ पर मैंने thumbnail साइज सेलेक्ट कर दिया है। फॉर एग्जांपल लेट से कि आप thumbnail बना रहे हैं अपने यूट्यूब चैनल के लिए और उस पर आप उर्दू लिखना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर दूंगा और यहाँ पर मैं लिख दूंगा उर्दू। उर्दू अगर मैं लिखना चाहता हूँ तो उर्दू, उर्दू अगर आप यहाँ पर देखें, मैं इसको बड़ा कर देता हूँ तो ये इंग्लिश में लिखा हुआ है। अब उर्दू पे आपने किस तरह से कन्वर्ट होना है, उसका सिंपल तरीका ये है कि आप keyboard पर अल्ट और शिफ्ट दबाएंगे तो यहाँ पर आप नोट करिएगा ये ई एन है, ये अब ऑटोमेटिकली यू आर पे कन्वर्ट हो जाएगा। मैं अल्ट और शिफ्ट को दबाऊंगा तो ये देखिए यू आर पे कन्वर्ट हो गया। या आप यहाँ पर आके इसको इस तरह से कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन सिंपल तरीका मैं जो यूज़ करता हूँ वो होता है अल्ट और शिफ्ट। ये देखिए वापस इंग्लिश में चला गया, अल्ट और शिफ्ट दबाऊंगा तो उर्दू में आ गया। मैं यहाँ पर अब अगर उर्दू लिखूंगा तो ये उर्दू लिखा जाएगा।
क्या हुआ भाई? अच्छा, उधर दोबारा से इंग्लिश सेलेक्ट हुआ पड़ा है, तो मैं यहाँ पर शॉर्टकट की यूज़ करके मैं इसको डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ उर्दू, उर्दू। अच्छा, अब देखिए यही प्रॉब्लम थी कि उर्दू यहाँ पर मैंने लिख दिया तो इसने अलिफ रा दाल इस तरह से लिख दिया। ये यहाँ पर आपको छोटा सा सेटिंग करना है। एडिट पे आप आएंगे, अच्छा सॉरी, मैं यहाँ पर मूव टूल सेलेक्ट कर दूंगा और एडिट में मैं आऊँगा, प्रेफरेंसेस में मैं आऊँगा और यहाँ पर टाइप में आ जाऊँगा। टाइप, ये देखिए हर Photoshop में आपको ये मिलेगा। कहाँ पे आपने आना है, एडिट में, सबसे लास्ट में प्रेफरेंसेस, और यहाँ पर आपने टाइप प्रेफरेंसेस मेरे ख्याल से हर Photoshop में लास्ट पर ही होती है। अगर लास्ट पर नहीं है तो आप बाकी यहाँ एडिट पर ही होंगी, आप चेक कर सकते हैं। उसमें आप आएंगे टाइप पे। टाइप में आप आने के बाद यहाँ पर आप देखें टाइप, यहाँ पर भी टाइप लिखा होगा। अच्छा, तो यहाँ पर आप इस तरह का एक और विंडो शो हो जाएगा। यहाँ पर शायद अगर आपको टाइप में ये नज़र ना आए तो जनरल में आपको नज़र आ सकता है, लेकिन मेरे ख्याल से हर Photoshop के वर्जन में ये टाइप में ही होगा। टाइप आप सेलेक्ट करेंगे उधर से तो टाइप पर आप आ जाएंगे। इसमें बाकी अगर इस तरह की कोई चीज़ सेलेक्ट हुई है तो आप सिंपल टाइप पर क्लिक करेंगे तो एक इस तरह का विंडो आपको शो हो जाएगा। यहाँ पर ईस्ट एशियन सेलेक्ट हुआ है तो आप यहाँ पर साउथ एशियन सेलेक्ट करेंगे। मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर देता हूँ और ओके। अब आपने नोट करना है कि क्या सीन बनता है। मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, मैं लिख देता हूँ उर्दू। ओ भाई, फिर भी नहीं लिखा जा रहा, पता है क्यों? क्योंकि अभी हमने Photoshop को रीस्टार्ट करना है। मैं इसको कट कर देता हूँ, Photoshop को बंद कर देता हूँ यहाँ से, और दोबारा से मैं ओपन करूँगा तो ये फिर ठीक हो जाएगा। मैं यहाँ से दोबारा से ओपन कर देता हूँ तो ये देखिए दोबारा मैंने ओपन कर दिया है। और अब मैं यहाँ पर लिख देता हूँ उर्दू। अच्छा, इंग्लिश लिखा जा रहा है, यानी अभी हमें दोबारा से सेलेक्ट करना होगा। तो मैं अल्ट शिफ्ट पर दबाऊंगा या मैं यहाँ पर आके इस तरह से मैं क्लिक कर दूंगा तो ये उर्दू में कन्वर्ट हो जाएगा। अब मैं लिख देता हूँ उर्दू और कंट्रोल ए करके मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। ये देखिए अब आपको ठीक नज़र आ रहा है, लेकिन इतना क्यों नज़र आ रहा है आपको? बिल्कुल अब करीब करीब यहाँ पे लाइन स्पेसिंग हम ब-, आ, हमने बिल्कुल कम कर दिया है। तो इसका सिंपल तरीका ये है कि इसको हम कम कर दें, आ, थोड़ा सा आ, ज़्यादा कर दें इसको। तो ये देखिए, अच्छा यहाँ पर कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं कि फॉर एग्ज़ाम्पल मैं लिख देता हूँ लिखें। अगर लिख के मैं यहाँ पर लिख दूंगा ना तो ये देखिए ये कुछ इस तरह से आपको नज़र आएगा, जो कि बहुत ही बुरा लग रहा है। तो आप अपने उर्दू के फ़ॉन्ट्स डाउनलोड करें। वो किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं भाई, वो तो आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएंगे, यानी आप गूगल से डाउनलोड करेंगे। यहाँ पर कुछ आपको एज ए डिफ़ॉल्ट भी नज़-, नज़र आ जाते हैं। आप नीचे आएंगे, तो ये देखिए ये अरबी के लिए है। ये देखिए जमील नूरी वाला सेलेक्ट हुआ पड़ा है। अब तो मैं यहाँ से कोई और अगर मैं सेलेक्ट कर दूँ, फॉर एग्जांपल लेट से ये वाले मैं सेलेक्ट कर दूँ, तो अब देखिए कितना अच्छा नज़र आ रहा है। यानी अगर आपके पास उर्दू के अगर इंस्टॉल हुए हों तो इनका स्टाइल और भी अच्छा हो सकता है। तो अगर आप डाउनलोड नहीं करना चाहते तो उर्दू के लिए आप एक और लफ्ज़ लिख सकते हैं कि अगर मैं लिख के के बजाय यहाँ पर लिख सकता हूँ टाइप, यहाँ पर मैं इस तरह टाइप लिख सकता था। भाई टाइप मुझे पता नहीं ये अब टाइप किस तरह से लिखते हैं उर्दू में, तो इसलिए यानी मैं आपको समझाने की ये कोशिश कर रहा हूँ कि उर्दू के बजाय आप उसमें कुछ उस जैसा लफ्ज़ ढूंढें और वो लिखें आप, या आप सीधा जाके फॉन्ट्स डाउनलोड करें। सिंपल तरीका ये है। कासिम अली शाह साहब वगैरह या जो उर्दू के टीचर्स वगैरह हैं वो कितने सिंपल thumbnail बनाते हैं अभी मैं आपको सिखा देता हूँ। वो भी मैं यहाँ पर से ओपन में चला जाता हूँ। ये देखिए कासिम अली शाह साहब की एक तस्वीर मेरे पास पड़ी हुई है, तो मैं इसको यहाँ पर लेके आ जाता हूँ। कंट्रोल ए कंट्रोल सी करके कंट्रोल वी कर देता हूँ और इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर देता हूँ। यहाँ पर यहाँ से रेक्टेंगल में मैं आऊँगा और सर्कल पर मैं सेलेक्ट कर दूँगा। यहाँ पर एक सर्कल बना दूँगा जो कि as a default Qasim Ali Shah sir की ज़्यादातर thumbnail इस तरह की हो, तो इसलिए मैं आपको यहाँ पर सर्कल बना रहा हूँ। नीचे वाला जो पिक्चर है मैं ऊपर लेके आ जाऊँगा और इस पर मैं राइट क्लिक करके यहाँ पर कन्वर्ट कर दूँगा क्रिएट क्लिपिंग मास्क। अच्छा, क्रिएट क्लिपिंग मास्क मैं क्यों कर रहा हूँ कि अगर इसको मैं इस तरह से बड़ा कर दूँगा तो ये देखिए ये उस सर्कल के ऊपर आ गया, लेकिन अगर मैं यहाँ से क्रिएट क्लिपिंग मास्क कर दूँगा तो ये देखिए उसमें ऑटोमेटिकली ये एडजस्ट हो गया, उसके अंदर चला गया। तो क्रिएट क्लिपिंग मास्क का यही फ़ायदा है। और अब यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि फॉर एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ लिख देता हूँ कासम अली। अच्छा, अली के बजाय मैंने अली, आई भाई क्या सीन चल रहा है, बहुत दिन हुए मैंने लिखी नहीं है उर्दू, अली शाह, और यहाँ से मैं कर दूँगा इसको जमील नूरी वाला और इसको बड़ा कर देता हूँ। तो ये देखिए आपने उर्दू लिख दी। कासिम अली शाह सर के जो thumbnail होते हैं वो सिंपल इसका कलर उन्होंने रेड किया हुआ होता है, कुछ अल्फाज का रेड कलर होता है, तो मैं यहाँ से सेलेक्ट कर दूंगा, यहाँ से मैं रेड कर दूंगा, और कुछ अल्फाज का उनका होता है ब्लैक। बस इतना सिंपल, इतना सिंपल काम है उस जैसे thumbnail बनाना। अच्छा, अब ये उर्दू टाइप करना बहुत ही सिंपल तरीका है। जैसे कि उर्दू में फॉर एग्जांपल लेट से अलिफ ए से लिखा जाता है और जो बे लफ्ज़ है वो बी से लिखा जाता है। ये देखिए इतना सिंपल है इस keyboard में, यानी जो हमने एक्सटेंशन इंस्टॉल किया है यहाँ इस्लामिक रिपब्लिक को पाकिस्तान वाला ना, इसमें बहुत ही आसान तरीका है।
मैं जिम अगर लिखना चाहता हूँ तो जे, मैं अगर पे लिखना चाहता हूँ तो एक पी से लिखा जाता है ये वाला पे, एक एफ से लिखा जाता है ये वाला पे। दूसरा अगर आप त्वे लिखना चाहते हैं, त्वे, ये देखिए यहाँ से अगर आप शिफ्ट पर त्वे जो है वी से लिखा जाता है, वी से। मैं अगर शिफ्ट दबाऊंगा और वी दबाऊंगा तो यहाँ से ज़वे लिखा जाता है, यानी जैसे हम ज़वा कहते हैं, कुछ लोग ज़वे कहते हैं, तो ज़वा जो लिखा जाता है वो शिफ्ट और वी से लिखा जाता है। सिंपल त्वा आप लिखना चाहते हैं तो शिफ्ट नहीं दबाएंगे आप, यहाँ पर इस तरह से लिखा जाएगा। ये भी हो गया। इसके लिए आप एक keyboard भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से मैं गूगल में चला जाता हूँ और मैं दोबारा यहाँ पर सर्च कर दूंगा पाक, पाक उर्दू इंस्टॉलर एम बिलाल एम, और मैं यहाँ पर आ जाता हूँ। उर्दू इंस्टॉलर पर मैं क्लिक कर देता हूँ। नेट हमारा बहुत ही ज़्यादा स्लो चल रहा है तो इसलिए मैं ये वाला पेज ओपन नहीं करता, दोबारा वही वाला मैं ओपन कर देता हूँ। पाकिस्तान में वही जलसों जुलूसों की वजह से नेट का बेड़ा गर्क हुआ होता है। यहाँ पर अब ये ओपन ही नहीं हो रहा तो मैं क्या करूँ। अच्छा ये ओपन हो गया है। यहाँ पर थोड़ा सा हम वेट करेंगे, अभी कहीं से ढूंढ लेता हूँ वो पिक्चर तो आपको बहुत ज़्यादा इजी हो जाएगा। ये देखिए ये एक पिक्चर भी आपको इस तरह से मिल जाता है जो मैं ढूंढ रहा हूँ, वो बिल्कुल keyboard जैसा है उसको। हाँ ये है, ये रहा भाई, ये रहा भाई हमारा keyboard। ये देखिए ये नॉर्मल है, नॉर्मल। ये शिफ्ट आप दबाएंगे तो ये सारी चीज़ें आपको नज़र आ रही हैं। ए के साथ अलिफ मद आ आप अगर लिखना चाहते हैं तो आप शिफ्ट प्लस ए दबाएंगे। अगर आप सादा अलिफ लिखना चाहते हैं तो आप नॉर्मल, यानी नॉर्मल आप शिफ्ट नहीं दबाएंगे, डायरेक्ट आप ए पर प्रेस करेंगे तो ये अलिफ लिखा जाएगा। इस तरह ये आप डाउनलोड कर सकते हैं। अल्ट जी आर के साथ आप ये देखिए काफ़ी चीज़ें आप इसमें, तो ये आप डाउनलोड करें। Alt G R plus shift, alt G R और प्लस शिफ्ट, अल्ट दबाएंगे शिफ्ट दबाएंगे तो ये चीज़ें देखिए आपको सारी चीज़ें नज़र आ रही है। रहमतुल्लाह अलैह वगैरह काफ़ी सारी चीज़ें इसमें आपको यहाँ से, यानी बिल्कुल एक अच्छा keyboard है। ये देखिए कलमा भी आप लिख सकते हैं, शिफ्ट आप दबाएंगे तो बी से कलमा लिखा जाएगा। यहाँ पर देखिए छोटी मद, बाकी सारी चीज़ें हैं आप अब यहाँ खुद देख सकते हैं। इस पिक्चर को आप सेव इमेजेस सेव कर सकते हैं और इसको आप एक नज़र देखेंगे तो आपको पूरा का पूरा आइडिया आपको हो जाएगा कि भाई किस वर्ड से कौन सा लफ्ज़ लिखा जाता है। बाकी उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।